We can afford to lose money, even a lot of money, but we can't afford to lose reputation, even a shred of reputation. हम पैसा खो सकते हैं, जितना मर्जी खो जाएं, पैसा लूज हो जाए कोई बात नहीं, फिर आ जाएगा, लेकिन रेपुटेशन, आपकी इज्जत, वो थोड़ी सी भी ज़ाया हो गई तो उसको बहाल करने में बड़ी मुश्किल पेश आएगी, शायद वो दोबारा बहाल हो ही ना सके। सो कंपनी की प्रोडक्ट ख़राब हो गई है तो आप बेहतर कर लेंगे, नहीं बिकेगी पैसे वापस आ जाएंगे, माल वापस आ जाएगा, कोई बात नहीं। लेकिन अगर कंपनी की रिप्यूट ख़राब हो गई फिर आप उसको ठीक नहीं कर। That's why planning is very important. आपने एक नई बस सर्विस शुरू की है और उसमें जिस मुसाफिर ने पहली दफ़ा सफ़र किया है उसको आप मुतासर नहीं कर सके, या रास्ते में आपका टायर जो है वो फ्लैट हो गया और दो घंटे तक आपको मुतबादल टायर नहीं, मुझे बताओ जितनी मर्जी सहूलतें आपने उसको दी हों, वो जो रिप्यूट आपकी ख़राब हो गई, दोबारा आप, आप उस कंपनी की बस में सफ़र करेंगे? चाहे आप उसको सारा किराया वापस कर दें, नहीं करेंगे। तो लिहाजा Planning क्या है कि अगर भाई खुदा ना खास्ता पंक्चर होगी तो दो तीन नए टायर पीछे पड़े हों, फौरी तौर पे चेंज, ठीक है। इस तरह से कोई भी इशू हो उसका बैकअप, उसका मुतबादल मौजूद हो, तो वो जो आप उसको एक कंफर्टेबल माहौल में पहुँचाएंगे तो उसके बाद जो आपकी रिप्यूट बनेगी वो कंपनी के फ़ायदे में जाएगी कि नेक्स्ट जब भी वो सफ़र करेगा आपकी कंपनी में करेगा। लिहाजा ये बात ज़हन में रहे कि बाकी चीज़ें आ जा सकती हैं लेकिन रिप्यूट ख़राब हो गई वो आनी मुश्किल है। The success of PR program largely depends upon their planning. और ख़ास तौर पे Public relation में जो इसकी कामयाबी है प्रोग्राम की वो डिपेंड करती है Planning पे। Timely planning is often regarded as the soul of life blood for PR efforts. तो वक्त पे की हुई Planning जो है वो आपकी Public relations की जो एफर्ट्स हैं उनको सपोर्ट भी करेगी और वो एक रूह की हैसियत रखती है, एक खून की हैसियत रखती है बॉडी में। जैसे वो कहते हैं ना, ਵੇਲੇ ਦੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਤੇ ਕੁਵੇਲੇ ਦੀਆਂ ਟੱਕਰਾਂ, बिल्कुल इसी तरह से अगर आपने वक्त पे किसी चीज़ को plan किया है तो उसके असरात, समरात, बेनिफिट्स और होंगे, और अगर आपने बग़ैर plan के किया है फिर हो जाए तो ठीक है, ना हो तो ना सही। अब हम कुछ मज़ीद पॉइंट्स इसको समझने की कोशिश करते हैं। Planning क्यों important है? Planning focuses effort, planning improves effectiveness, planning encourages the long term view, planning assists proactivity, planning reconciles conflicts, planning minimizes mishaps, and planning demonstrates value for money. इस पे अगर कोई चीज़ क्लियर ना हो तो आप पूछ सकते हैं।
अभी तक हमने बात की है Planning की अहमियत से हवाले से, अब हम थोड़ी plan पे बात करते हैं कि सबसे पहले हमें सिचुएशन का एनालिसिस करना है plan बनाते हुए और फैक्ट फाइंडिंग फ़ेज़ इसे बोलते हैं कि करंट सिचुएशन का आपको पता होगा तो आप उसके अंदर तब्दीली लेके आ सकेंगे। देन है जो आप जब plan करते हैं तो आपको उसके गोल्स और ऑब्जेक्टिव का पता होना ज़रूरी है। देन तमाम एक्टिविटीज़ जो आप कर रहे हैं PR की वो ऑर्गेनाइज्ड होनी चाहिए, जो भी लोग उसमें इन्वॉल्व हैं। और फिर उसके बाद आप उस plan को इम्प्लीमेंट करते हैं। और फिर हमने आगे बात की है कि क्या करते हैं उसको एवेल्यूएट उसको। सो, ये उन्हीं चार पॉइंट्स का बेसिकली उसकी एक्सटेंशन है कि जब भी कोई plan, वो हमने देखा था कि उसके लिए कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं जिसमें चैनल भी शामिल था। तो यहाँ पे जब हमने plan कोई बनाना है तो सबसे पहले फैक्ट्स को देखना है, सिचुएशन का एनालिसिस करना है। देन हमने उसके अकॉर्डिंगली, ज़ाहिर हमें सिचुएशन का पता होगा तो फिर ही हम गोल और ऑब्जेक्टिव सेट कर सकेंगे। और उसके बाद हम उस तमाम एफर्ट्स को ऑर्गेनाइज़ करेंगे, देन उस plan को इम्प्लीमेंट करेंगे और एट द एंड हम उस plan को क्या करेंगे, एवेल्युएट करेंगे। पहला जो सिचुएशन एनालिसिस या फैक्ट फाइंडिंग फेज है उसकी हमें ज़रूरत क्यों पेश आती है? To identify the issues of specific problem on which to base the program on. उन प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करने के लिए जिस पे बुनियाद है ये प्रोग्राम। पॉलिसी ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या है, the structure of the organization क्या है, द कम्युनिकेशन स्ट्रक्चर उसका क्या है, डिफाइनिंग द प्रोडक्ट सर्विसेज क्या है, एनालाइजिंग कॉम्पिटिटर्स कि आपके मुकाबले में और कौन-कौन मौजूद हैं जिस ऑर्गेनाइजेशन का आप हिस्सा हैं और आप कोई उसकी रिप्यूट बेहतर बनाना चाह रहे हैं। जैसे मैंने आपको बताया था पहले भी कि पेल कंपनी है, उसके साथ जो उसके कंपटीशन में हायर है, उसके कंपटीशन में जो है वो फिलिप्स है, डॉलेंस है, लाइक दिस। तो आप उसको भी देखेंगे कि मार्केट का कितना शेयर उनके पास है, तो उसके मुताबिक जो है वो आप चीज़ों को plan करेंगे। हिस्टोरिकल वैल्यूएशन एंड कंसिस्टेंसी और इमेज, ऑलरेडी जो इमेज आपकी उसका मौजूद है आपकी ऑर्गेनाइजेशन का। अच्छा जी, इसके बाद है जी हमारे पास गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, जो सेकंड फेज है PR का। आपने स्पेसिफिक रहना है, गोल्स आपके मेजरेबल होने चाहिए कि पता ही ना चले कि आपने क्या किया है तो क्या नहीं। एक्सेप्टेबल होने चाहिए, रियलिस्टिक होने चाहिए, फिजिबल होने चाहिए और टाइम रिलेटेड होने चाहिए। ये नहीं कि ओपन आप उसको छोड़ दें। अच्छा जी, क्रिएटिंग द राइट, मुझे एक बात बताएं, अगर ये जो पिंडी में भी एक रेलवे स्टेशन के करीब मार्केट है जिसमें गाड़ियों पूरे पूरे इंजन मिलते हैं, लाहौर में ये बलालगंज है, बड़ा मशहूर है, पूरी गड्डी करा लो फिट। अब आप मुझे बताएं कि ये इस तरह की मार्केट्स में अगर ये मार्केट्स ना हों तो गाड़ी चोरी हो? आम एक कॉमन से बंदे को भी समझ आती है कि यार ये गाड़ी बीस लाख की खड़ी है, अगर मेरी बीस हज़ार के भी फ़रोख्त नहीं होनी या मुझे उससे बीस हज़ार का भी फ़ायदा नहीं, मैं उसको क्यों चोरी करूँगा? मुझे पता है कि ये बीस लाख की है, जाके मैं पुर्जे पर्जे खोल के इन्हूं पाँच चार पाँच लाख की बिक जानी है, तो डेफिनेटली वो मैं उसको चोरी करूँगा। तो यही मामलात हैं, मैं आपको ज़रा जिस तरफ लेके आ रहा हूँ। आपके असाइनमेंट्स बनाने के लिए बाकायदा इश्तिहार आते हैं कि जी बनी बनाई ओपन यूनिवर्सिटी की असाइनमेंट्स ले लें। अगर कोई उनसे ख़रीदता नहीं है तो वो दुकानें क्यों चल रही हैं? और अगर वो दुकानें चल रही हैं तो इसका मतलब है कि सारे लोग खुद नहीं बनाते। ठीक है, सो ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਕੌੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ, ਔਖੀਆਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਹੀ ਵੀ ਹੋਣ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਗਲਤ ਹੋਣ। ਐਨੀ ਹੋ ਸਾਰਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਦਿਓ ਜੀ ਗੱਡੀਆਂ ਚੋਰੀ ਹੋਣ ਤੇ ਰੋਕ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ। कोई आज तक आपने सुना है कि यार ये जो दो नंबर मार्केट हैं इसको भी बंद कर दें? बंद हो जाएंगे तो ਗੱਡੀਆਂ ਚੋਰੀ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ। नाउज़ बिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह तआला रब्बी। अच्छा जी, creating the right conditions organizing PR में आपने जो तीसरा फेज़ है उसमें सही सूरत हाल का आपने अंदाज़ा करना है। Setting out the road to capture the goals, clearly indicating what the main and secondary objectives are, attracting the right people who are committed <clears throat> and motivated to achieve the objectives, sufficient financial resources, ये होना बड़ा ज़रूरी है। मैं इसलिए इसको कर रहा हूँ कि विद इन टाइम ये पूरा हो जाए, क्योंकि अगर मैं इस पर बोलना शुरू हो गया तो फिर तो मुश्किल हो जाना है। अच्छा जी, इसके बाद जनाब इम्प्लीमेंटेशन आ गया, चौथा फेज जो था हमारा। Plans, if they are to be carried out effectively, must be monitored and each step of the way. Follow through on plans is just as important in the practice of public relation as it is in a good. In public relation is to command greater, uh, management attention and support. It must demonstrate that it works, which is what measurement and evaluation are all about. मैंने आपको ये बात बता दी हुई है, ये सिर्फ आपके लिए कि आप चलो पेपर में कुछ लिख सकें। अदरवाइज़ ये है कि ये स्टेप्स हम डिस्कस कर चुके हुए हैं कि एवेल्यूएशन जो है वो एंड पे कितनी ज़रूरी है और उसके लिए आ, सारी बेटा कीती करती जो है वो वहीं के वहीं रह जाएगी अगर हमने एवेल्यूएट नहीं किया कि हमारा काम किस हद तक सही था, ख़राब था, अच्छा था, या जो रिज़ल्ट्स हम चाह रहे थे, जो ऑब्जेक्टिव्स हमारे थे वो पूरे हुए हैं या नहीं हुए। तो दो टॉपिक थे जी आज आपके, history and origin of PR और ये जो आपका <coughs> planning of PR programme है। कोई क्वेश्चन हो आपका रेलिवेंट और टू दी पॉइंट तो बात कर लें, अदरवाइज़ फिर फ़ी अमान अल्लाह, बशर्ते ज़िंदगी।